नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV News. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दोपहर की बड़ी खबर को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV News को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
सीईसी को उम्मीद, अगले लोकसभा चुनाव तक होगी रिमोट वोटिंग की व्यवस्था। जी हां, मुख्य चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा ने उम्मीद जताई कि दूरस्थ मतदान की अवधारणा 2024 के लोकसभा चुनाव तक मूर्त रूप लेगी। अरोड़ा ने इसके साथ ही कहा कि प्रायोगिक परियोजना अगले दो तीन महीने में शुरू हो सकती है। अरोड़ा ने यहां एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि चुनाव आयोग ने इस साल की शुरुआत में आईआईटी मद्रास, अन्य आईआईटी एवं अन्य प्रमुख संस्थानों के प्रतिष्ठित प्रौद्योगिकी विदों के साथ मशविरे से दूरस्थ मतदान को सक्षम बनाने के लिए एक शोध परियोजना शुरू की है। उन्होंने कहा कि पिछले कुछ महीनों से एक समर्पित टीम इस परियोजना को आकार देने के लिए कड़ी मेहनत कर रही है। उन्होंने कहा कि उम्मीद है कि यह अवधारणा 2024 के लोकसभा चुनाव तक मूर्त रूप लेगी। सीईसी ने कहा कि पहली प्रायोगिक परियोजना अगले दो तीन महीने में शुरू की जा सकती है। वैक्सीनेशन के लिए अब नहीं करना होगा निर्धारित तारीख का इंतजार, कल से शुरू होगी रैंडम कोरोना टेस्टिंग। जी हां, मुंबई में कोरोना के बढ़ते हुए मामलों को लेकर बीएमसी अलर्ट पर है। बीएमसी महामारी पर अंकुश लगाने को लेकर लगातार कोशिशों में जुटी हुई है। मुंबई में कोरोना के मामले तेज गति से बढ़ रहे हैं। इस बीच बीएमसी ने मुंबई में कोरोना नियंत्रण के लिए खास प्लान तैयार किया है। इस प्लान के तहत मुंबईकर जो कोरोना टीका लगवाने के पात्र हैं, उन्हें वैक्सीनेशन के लिए अपनी निर्धारित तारीख का इंतजार नहीं करना होगा। बीएमसी ने कहा कि इससे कोरोना के खिलाफ लड़ाई में वैक्सीनेशन अभियान को गति मिलेगी। टीका लगाने से पहले सभी को कोविन पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। बीएमसी ने एक बयान में कहा कि कोरोना के खिलाफ लड़ाई के लिए अब वैक्सीन उपलब्ध कराया गया है और वैक्सीनेशन अभियान को गति देना आवश्यक है। इस संबंध में सरकार ने 60 बरस से अधिक आयु के वरिष्ठ नागरिकों और 45 से उनसठ साल के बीच के गंभीर बीमारियों से जूझ रहे लोगों के लिए टीका लगवाने की व्यवस्था की है। महाराष्ट्र के गृहमंत्री अनिल देशमुख बोले, पूर्व पुलिस कमिश्नर परमबीर सिंह के खिलाफ करूंगा मानहानि का केस, सीएम उद्धव ठाकरे करें निष्पक्ष जांच। जी हां, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के चेयरमैन मुकेश अंबानी के आवास एंटीलिया के पास एसयूवी में मिले विस्फोटक मामले में अब एक सनसनीखेज मोड़ आ गया है। मुंबई पुलिस के पूर्व चीफ परमबीर सिंह ने शनिवार को महाराष्ट्र के गृह मंत्री अनिल देशमुख पर कथित रूप से आरोप लगाया कि मंत्री उनके टीम मेंबर सचिन वझे से बार और हुक्का पार्लर जैसे स्थानों से प्रति महीने 100 करोड़ रुपए उगाहने को कहा था। हालांकि देशमुख ने सिंह के आरोपों को खारिज करते हुए मानहानि का मुकदमा दायर करने की बात कही है।
महबूबा मुफ्ती ने कहा, भारत पाकिस्तान में मेल मिलाप की प्रक्रिया कश्मीर से शुरू होनी चाहिए। जी हां, पीडीपी अध्यक्ष महबूबा मुफ्ती ने कहा कि भारत एवं पाकिस्तान के नेतृत्व को यह समझना चाहिए कि उपमहाद्वीप में शांति का रास्ता घाटी से होकर जाता है। उन्होंने कहा कि दोनों पड़ोसियों के बीच होने वाले किसी भी मेल मिलाप की प्रक्रिया में कश्मीर एवं कश्मीरियों को आगे रखा जाना चाहिए। मुफ्ती की यह टिप्पणी पाकिस्तान के सेना प्रमुख जनरल कमर जावेद बाजवा के बयान के बाद आई है। बाजवा ने कहा था कि दोनों देशों को अतीत को भुलाकर आगे बढ़ना चाहिए। उन्होंने कहा था कि दोनों पड़ोसियों के बीच शांति से दक्षिण एवं मध्य एशिया क्षेत्र में क्षमताओं के दोहन में मदद मिलेगी। एक अप्रैल से शुरू होने वाले कुंभ मेले में केंद्र के दिशा निर्देशों का पालन होगा। जी हां, एक अप्रैल से शुरू होने वाले कुंभ मेले की तैयारियों के बीच उत्तराखंड के मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने कहा कि केंद्र द्वारा जारी दिशा निर्देशों के अलावा यहां आने वाले श्रद्धालुओं के लिए कोई और प्रतिबंध नहीं होगा। इस वर्ष कुंभ मेले का आयोजन एक अप्रैल से 30 अप्रैल तक किया जा रहा है। तीन शाही स्नान अप्रैल में किए जाएंगे। 12 और 14 अप्रैल को सभी 13 पवित्र अखाड़े डुबकी लगाएंगे। आपको बता दें कि जबकि 27 अप्रैल को बैरागी अखाड़ा पवित्र डुबकी लगाएगा। स्वास्थ्य व्यवस्था के अनुसार थर्मल स्क्रीनिंग के लिए 100 टीमों का गठन किया गया है, जबकि कोविड 19 परीक्षण करने वाली टीमों की संख्या 40 से बढ़ाकर 50 कर दी गई है और एम्बुलेंस की संख्या को भी 32 से बढ़ाकर चौवन कर दिया गया है। उत्तर प्रदेश से 100 डॉक्टरों और 148 पैरामेडिकल कर्मचारियों की टीम हरिद्वार पहुंच गई है। टेंट और शौचालय बनाए जाएंगे और सभी महामंडलेश्वरों को आवश्यक सुविधाएं भी मुहैया कराई जाएंगी।